मश्रूम जितना सथा टेश्टी है इसके साथ साथ ये बहुत ही सादा हेल दिवी है इसलिए मश्रूम का डिमांट दिन बादिन बरता ही जा रहा है और डिमांट के साथ साथ मश्रूम का कर्टिवेशन भी दिन बरता ही जा रहा है इसलिए आज मैं इस वीडियो में आपके सा चेहर करूंगा आप किस तरीके से बटन मश्रूम को गल पर ग्रो कर सकते हैं वीडियो को पूरा जरूर देखेगा हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शुरूजीत और आप देख रहे हैं अब कपने यूट्यूब चैनेल पीछन गार्डिनिंग तो चलिए वीडियो को शुरू करत मुझरूम करने के लिए सब से पहले आपको चाहिए यह कंपूष्ट है यह जो कंपूष्ट है आप चाहेसर बना सकते हैं या फिर खरीष सकते यह जो कि इसाफिचाइब कर चाहिए पोड़े सकते हैं आम चाहिए चेह तो करीज सकते हैं इसके आपकोश्ट के साथ हों एक है हुझे तरीके से मिक्स करेंगे जानीत्य ऑटक मश्रूम ग्रों करने उस एक पॉलिसिन के बैक में करीब 15-20 किलो कमपोश्ट आता है 15-20 किलो कमपोश्ट में हम करीब देड़ से दो मुठी मश्टूम का जो स्पॉन है यहाँ पर आप पिक्चर में देखी सकते हैं इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते हैं उसके बाद हम इसको उस पॉलिसिन के ब पेशर देंगे सारे एयर पॉकेट्स को खतम कर दिया जाता है जैसे कि आप यहाँ पर देखी सकते हैं इसके लिए हम इसे पेशर देते हैं और इसे अच्छी तरीके से पढ़कते हैं उसके बात हम इसके ऊपर थुरसा और मश्रूम का स्पॉन चिरग देते हैं कुछ इस त चाहिए इससे मश्रूम ग्रोव होने में थोड़ा दिक्कत होता है उसके बाद हम पॉलिसीन की बैक की मदश से कुछ इस तरीके से पूरे कंपोस्ट को कफर कर देंगे यह आप जितनी अच्छी तरीके से करेंगे आपका मश्रूम भी उतना ही जल्दी उतना ही अच्छी त यह पूरी तरीके से एयर डाइट हो इसके बाद हम इस पॉलिसीन को एक डार्ग जगा पर रख देंगे पंड़ा दीन बाद इस बैक के अंदर माइसेलियम डेवलपमेंट यानि फंगस का फैलना शुरू हो जाता है और आप बाहर से देख सकते हैं कुछ इस तरीके का मक्री का चाले जैसा यह अंदर की तरफ फैल रहा है केसिंग करना यानि कंपोस्ट के ऊपर एक दूसरे म्यट्टी का लेयर देना इसके लिए आप कुकू पीट या फिर भार्मी कंपोस्ट या फिर एक साल पुराना काउडङ कंपोस्ट जो भी आपके पास एवेलेबल हो उसका इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए आप casing material यहाँ पर मैंने कोकूपीट लिया है इसको मैं कुछ इस तरीके से इसके उपर हलके हाथों से छिरक दोंगा और करीब एक एक इंच का layer दे दोंगा casing करने के बाद हम इसके उपर बरपूर पानी का स्प्रे करेंगे और पूरे कमपोस्ट को गिला कर देंगे casing करने के बाद का stage यहाँ पर आप देख सकते है इस stage को कहते हैं peanut stage इस stage पर mushroom grow होना शुरू हो जाता है इस समय हम mushroom के bags में fresh air देते हैं यानि जिस जगर पर हम इसे grow करते हैं उसके सारे दर्वाजे खोल देते हैं और बाहर की हवा को अंदर आने देते हैं इसके लिए कई बार exhaust fan का भी इस्तमाल किया जाता है और fresh air लगने से mushroom बहुती चल्दी बरे size के होने लगते हैं और कुछी दिन में harvesting के भी काविल हो जाते हैं mushroom को आप 4-5 पर harvest कर सकते हैं यह पर आप देखी सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से mushroom ग्रोफ हुए हैं जब mushroom अपने ideal size में आ जाते हैं तब हम इसका हर्वेश्टिंग कर लेते हैं नहीं तो यह साथा बरा हो जाता है और उपर से फटने लगता है जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है जब mushroom अपने ideal size में आ जाते हैं तब हर्वेश्टिंग करने के लिए इसको कुछ इस तरीके से उपर से पकर के नीचे के तरफ दवाना होता है और एक तरफ गुमाना होता है इससे यह बहुती अच्छी तरीके से निकलाते हैं अब मैं आपके साथ share करता हूँ मश्रूम ग्रो करने का कुछ important बाते जो आपको मश्रूम ग्रो करने से पहले जानना बहुती ज़ादा जरूरी है सबसे पहले मश्रूम कोई plant नहीं है यह एक fungus है और इसे ग्रो करने के लिए sunlight का बिल्कुल भी जरूरत नहीं है इसे हमेशा एक अंधेरी जगह पर यानि dark जगह पर ग्रो किया जाता है इसलिए आप इसे हमेशा एक dark जगह पर ग्रो किजिए इसके अलावा मश्रूम को ग्रो करने के लिए तीन चीज़े सबसे ज़्यादा important होती है पहला है temperature बॉटन मश्रूम को ग्रो करने के लिए 18 से 30 degree temperature चाहिए होता है इस temperature में इस सबसे अच्छी तरीके से ग्रो होता है आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर आप देखिए कि साल का किस समय यह temperature होता है उस समय आप इसको ग्रो केजिए इसके अलावा अगर आप air condition का इस्तमाल कर सकते हैं तो आप पूरे साल ही बटन मश्रूम को ग्रो कर सकते हैं मश्रूम ग्रो करने का दूसरा important चीज़ है water इस bag में हमेशा water को maintain किया जाता है इस से मश्रूम बहुत अच्छी तरीके से ग्रो होते हैं यह पर आप देखी सकते हैं इस तरीके से पानी टबक रहा है कुछ इस तरीके से पानी हमेशा इस bag में maintain किया जाता है इसके साथ साथ मश्रूम ग्रो करने के लिए humidity भी बहुत ही सादा जरूरी होता है हमेशा 70-90% humidity एर में maintain किया जाता है तभी मश्रूम सबसे अच्छी तरीके से ग्रो करते हैं यहाँ पर आप इस मीटार में देखी सकते हैं इस रूम का temperature है 18.7 degree C और humidity है 77% इसको हमेशा maintain किया जाता है और इसी विज़े से यहाँ पर मश्रूम बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है मश्रूम ग्रो करने का तीसरा important चीज है एर इसके लिए exhaust fan का इस्तमाल किया जाता है और जब भी fresh air का जरूरत होता है तब exhaust fan को चलाया दिया जाता है और बाहर से fresh air अंदर दिया जाता है इस आज का वीडियो मश्रूम कल्टिवेशन के बारे में जब मैं अपने घर पर इसे ग्रो करूँगा तब मैं और फी टीडियल के साथ आप लोगों के साथ इस प्रोसेस को शेयर करूँगा तब ते के लिए आप चैनल को स्क्राइब करके पेल नोडिकेशन अन कर लेजिए इससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोट करूँगा आपको नोडिकेशन मिल जाएगा और वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और अपने दोस को से शेयर जरूर कीजिएगा थेंक यू, हैपी गार्डेनिंग